मसालेदार लच्छा पराठा आप यह देखे कितना बढ़िया बना है और यह देखे बहुत सारी परते वाला यहां पे हमारे पराठा तयार हुआ है और इसको अगर आप दहीं के साथ सुब ब्रेकफास में इसको लेते हो तो यह एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन हो जाएगा मो स्वादर नुसर जितना नमक आधा चमच जितने हल्दी पाउडर एक चमच जितना अतनी अजीरा पाउडर एक चमच जितना लाल मिर्ची पाउडर आधा चमच जितना गरम मसाला एक चोथा चमच जितनी इंग और फिर यहां पे दो बड़े चमच जितनी यह देखे यहां तो इस तरह से मसल मसल कर डारेंगे तो इसका जो फ्लेवर है वो पराठे में बढ़ी आता है तो हम यहां पे दो बड़े चम्मचीत ने ले रहे हैं फिर मोहिन के लिए एक बड़ा चम्मचीत ने इसमें तेल डाल देना है और लास्ट में कुछ हरा धन्या डालते हैं और अब सबसे पहले हाथ की साहता से सभी जीजो को अच्छे सापस में मिक्स कर लेते हैं मसाले है वो आप अपनी पसंद के नुशार कम ज्यादा थोड़ा सा कर सकते हो तो यहां पे मसाला मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया आते में और अब पानी थोड़ा थोड़ा डालते और इसका हमें पराठे की कंसिस्टेंसी वाला डो प्रिपेर करना है तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और हमें पराठे का डो पेले तयार कर लेना है तो यह देखिए पराठे की कंसिस्टेंसी वाला सेमी सोफ्ट डो बनके एकदम तयार है और जब यह तयार हो तो इसके उपर मैंने एक चमच तेल लाल के अच्छे से मसल कर ये देखिए स्मूथ कर लिया है तो अब इसको ढखकर हमें करीबन 15 मिनिट तक रेस्ट करने के लिए रख देना है बाद में हम आगे की प्रोसेस करेंगे हमारा जो ये आटा है वो ये देखिए सेटों के एकदम तयार है इसको रेस्ट देना बहुत ज़्यादा जरूरी है ये स्टेप आप मिस मत करना तो ये 15 मिनिट के बाद अच्छे से देखिए सेट हो चुका है अब इसमें से इतना सा भाग लेना है ये देखिए इतना सा भाग ले लेते है और जो बाकी बचाव आटा है उसको हम ढग कर रख देंगे ताकि ये सुख न जाए तो यहाँ पर मैंने ये भाग ले लिया है इसको इस तरह से पहले गोल-गोल घुमाते हुए एक फ्लेट शेप देदना है और फिर एक बेलन की साहिता से हमें जो पतली रोटी जिस तरह से बनाते है नॉर्मल रोटी उसी consistency वाली पहले एक रोटी बना लेनी है तो ये देखिये रोटी की consistency वाली ये देखिये एक रोटी तैयार है अब इसके उपर अधा चमच उतना घी डालना है और घी को इसके उपर अच्छे से फेला देना है ये इस तरह से घी डालने से इसके जो पराथे वो एकदम खिली-खिली खिलती है और यानि कि ये जो पराथा है वो भी एकदम कुरकुरा बनता है तो हम ये घी डालना है और फिर घी डालने के बाद इसके उपर हम थोड़ा सा सुखाटा इस तरह से स्प्रिंकल करेंगे तो यह देखिए सुखाटा डाल दिया और अब हमें इसको रोल आउट करना है तो यह देखिए पहले इस तरह से फोल्ड करते करते इस तरह से हमें बना लेना है यह देखिए जिस तरह से मैं दिख रहा हूँ इस तरह से और फिर हमें इस तरह से रोल आउट करना है यानि कि pack कर देना है, दोनों किनारियों को आपस में ये देखे, इस तरह से pack कर देना है और फिर flat कर देना है, और अब इसको हमें सुखहाटे में लपेट लेना है, ये देखे, मैं आप आपे सुखाटा ले रहा हूँ और इसको अच्छे से इसमें लपट लेना है और फीर हम जिस तरह से normal पराठा बनाते हैं उसी थिकनेस वाला हमें पराठा तयार करना है और जो किनारी है उसको आपस में mix मतलब के जो किनारी का भागे उसको attach करते जाना है इस तरह से और हमें एक पराठा जो नॉर्मल बनाते हैं उसी तरह से बना लेना है तो यह देखिए एक पराठा मैंने बना लिया है और इसकी जो थिकने से वो भी सेमी थिक है बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है इस तरह से यह देखिए इसकी थिकनेस आपको इतनी रखनी है तो यहाँ पे एक पराठा मैंने बेल लिया है उसी तरह से बाकी जो हमने आटाग उठाए उसमें से पराठे पहले से रोल आउट कर लेते हैं तो देखिये हमने जितना मेजरमेंट लिया था उसमें से चार टोटल पराठे बनने है और अब इसको गेस के तवे के उपर सेखने के लिया रख देना है तो तवा को मैंने पहले से गरम करके रखाता इसके उपर हम पराठा सेखने के लिया रख देना है मेडियम के इसकी फ्लेम रखनी है और पहले दोनों साइट बीना तेल लगाए हुए सेक लेना है नीचे की साइट थोड़ा सा सिख चुका है तो अब दूसरी साइट भी अच्छे से सेक लेना है घी डालने से जो हम कहते हैं कि यह लच्छे दर पराठा बनता है वो हमने घी डाला है उसी से बनता है अब दोनों साइड हमने बीना की डाले पेले सेक लिया और अब अधा अधा चमच इतना की दोनों साइड लगान देना है और अब गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए उस तरह से मेडियम के इसके फ्लेम पर रखते हुए प्रेस करते जाना है और हमें एक परफेक्ट पराठा तयार करना है तो एक साइड मेने की लगा दिया पल्टा देते हैं आप देखिए दूसरी साइड भी अच्छा सा कलर आच चुका है इस साइड भी हम अधा चमच इतना की डाल देते हैं और इस तरह से लगा देते हैं, यह देखे, फूलने लगा है हमारा पराठा, परफेक्ट यहाँ पराठा बना है, और धिरे धिरे इसकी परढ रहते हैं, वो भी खुलने लगेगी, अब प्रेस करते जाना है, और अच्छे से एक पराठा हम पहले सेक लेते हैं, बहुत जदे इजी रेसिपी है पर आप नॉर्मल पराठी जगा पर इस तरह का पराठ बनाओगे तो आपको ये बहुत ही पसंद आने वाला है तो दोनों साइड में अच्छे से से शेक रहा हूँ प्रेस करते जाना है और मीडियूम गेस की फ्लेम पर रखते हुए ही सेक ना है तो यहाँ पर एक पराठा सिक के तयार है ये देखे चलिए अब गेस में से उसको निकाल लेते है और डाइरेक एक एसी चाली है चाली वाले जो थालियाते उसके उपर रख देना है ताकि ये सोगी ना हो जाए और ये देखे कितनी बड़ी हमारी यहाँ पराठ खिली हुई ह इसका कलर भी देखे देखने में इतना टेम्टिंग लग रहा है ये देखे बहुत ज़्याद हमारी यहाँ पराठे खिली हुई है तो इसी तरह से बाकी सारे पराठे सेक लेना है तो यहाँ पर टोटल चार पराठ हमने जो बनाए थे वो मैंने सेक लिया है अब इसको पराठे बनाए और इसको सेकने में भी घीका यूस किया है तो आज की यह मसाला लचेदार पराठी की रेसिप आपको कैसी लगी वह मुझे कॉमेंट सेक्षन बोक्स में बताना और कोई डाउट है वह भी बताना तो मैं आपके साथ इसका सोलूशन शेयर करूंगा अगर आ परोके साथ शेयर करिए इस वीडियो को लाइक करिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए थैंक्यू फर वाचिंग धन्यवाद